हेलो दोस्तों, नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपका Chanakya Group of Economics में। दोस्तों UGCNET जून का एग्जाम ओवर हो गया, फिर उसके बाद रीटेस्ट हुआ अगस्त में, अब अगस्त का रिजल्ट भी आ गया है। अपकमिंग नेक्स्ट दिसंबर का जो साइकिल है, हो सकता है थोड़ा बहुत इसमें डिले मिले, अभी तो फॉर्म भी नहीं आया है। अब हम लोग डिस्कस करेंगे, यहाँ पे डिटेल एनालिसिस करेंगे 100 क्वेश्चंस का, जो क्वेश्चन जून का रीटेस्ट हुआ था, मतलब री एग्जाम हुआ था अगस्त में, ठीक है। जितने भी 100 क्वेश्चन है हमारे पास, डिटेल में एक्सप्लेनेशन करेंगे। आज है हमारा पार्ट 1, इसमें हम 20 क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे और बेसिकली ये रहेंगे इंडियन इकोनॉमी के। यहाँ से 12 क्वेश्चन ऐसे थे जो इंडियन इकोनॉमी के थे और उसके बाद 8 क्वेश्चन ऐसे आएँगे जो मनी एंड बैंकिंग से रहेंगे। हाँ जी, क्यों इंपॉर्टेंट है, सेशन हम लोग बिल्कुल डिटेल में करेंगे, तो वन बाय वन जितने पॉइंट्स रिलेटेड, ठीक है, उसको भी समझेंगे। साथ के साथ आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, डेफिनेटली आपका जो स्टॉक ऑफ नॉलेज है उसमें कुछ ना कुछ एडिशन जरूर होगा, ठीक है। 100 क्वेश्चन की जो पीडीएफ है वो बाद में ऐप में आपको मिल जाएगी, बट आप साथ के साथ स्क्रीनशॉट भी लेते रहिएगा, कोई जल्दबाजी नहीं है, सेशन लंबा रहेगा, बट हाँ बहुत सारी नॉलेज आपको इसमें से मिल जाएगी, ठीक है। जितने भी ये फर्स्ट सेशन हमारा है वो कॉन्सेप्ट बेस्ड तो नहीं है, सिर्फ फैक्चुअल बेस्ड है। जितने भी फैक्चुअल बेस्ड क्वेश्चन होते हैं, रिलेटेड क्वेश्चंस आने के चांसेस उसमें से बनते हैं, ठीक है। ये जितने भी क्वेश्चन हैं इसमें प्रीवियस ईयर में भी एक सेम क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, अभी भी पूछा है, और नेक्स्ट एग्जाम में भी डेफिनेटली यहाँ से क्वेश्चन बनेंगे ही बनेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। और जितने भी स्टूडेंट्स अभी दिसंबर टर्म्स की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, देखिए अभी नया बैच तो हम लोग स्टार्ट नहीं कर सकते क्योंकि टाइम हमारे पास बहुत कम, तो आप एग्जिस्टिंग बैच ज्वाइन कर सकते हैं दिसंबर 2024 वाला, ठीक है। तो उसमें कुछ 15 टू 20% का आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, बट हाँ उसकी जो वैलिडिटी रहेगी उतनी ही रहेगी जितने पहले बैच वालों की थी, मतलब 8 मंथ्स की वैलिडिटी मिलेगी, तो आपका जून का जो टर्म्स है वो भी कवर उसमें हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। 12 क्वेश्चंस इंडियन इकोनॉमी के डिस्कस करते हैं, और ये जितने भी क्वेश्चंस हैं पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, ये फैक्चुअल बेस्ड है, अब डेट याद रखिएगा बस। नंबर 1 क्वेश्चन देखिए, अब इसमें क्वेश्चन पूछा है हिंदी में भी है और इंग्लिश में भी है, जहां हमें लगेगा कि हिंदी की ज़्यादा जरूरत नहीं है वो इंग्लिश में ही आपको मिलेगा। चलिए, arrange the following initiatives launch by government of India. हाँ जी, कितनी बार बोला है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की स्कीम्स बहुत इंपॉर्टेंट है। 1989 से लेके वो जो पॉलिसीज हैं गवर्नमेंट की, वहां से क्वेश्चन बार बार आते हैं। अब देखो, अंत्योदय अन्न योजना, ठीक है, ईयर 2000 में एक स्कीम आई, याद रखना। अब इसको उसके बाद मर्ज कर दिया गया था नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के अंदर, 2013 में इसको मर्ज कर दिया। नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट ये तो सभी को पता होगा कि इसकी डेट क्या है। नेक्स्ट सेकंड है मिड डे मील स्कीम, है ना, मिड डे मील 1995 है, ये भी याद रखिएगा, which is first state to implement mid day meal, ठीक है, 1995 में, ठीक। तो कौन से स्टेट है? तमिलनाडु स्टेट है। आई होप इसके बारे में भी आपको थोड़ा सा पहले से नॉलेज होगी। आइए नेक्स्ट, रिवाइज्ड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, और ये actually revamped public distribution system है जो 1992 में आई, और उसके बाद टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम 1997, ठीक है। और जो पीडीएस सिस्टम था पीडीएस 1964, फिर उसके बाद रिवाइज्ड, रिवैम्प्ड और उसके बाद टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम 1997, ठीक है। ये याद रखिएगा। बट डेट्स अब इनके बारे में थोड़ी डिटेल भी आगे डिस्कस करेंगे। अब हमारी क्रोनोलॉजी बन जाएगी। सबसे पुरानी जो स्कीम है, ठीक है, वो हमारे पास आ जाती है 1972 और 19, दैट इज 1995, 1992। तो सबसे पुरानी जो है हमारे पास दैट इज 1992 हो गया हमारे पास डी, और उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास 1995 बी। तो जहाँ भी डी बी जा रहा है वो हमारा करेक्ट होने के चांसेस ज़्यादा बन जाते हैं, है ना। उसके बाद हमारे पास आ गया ईयर 1997, दैट इज ई, और उसके बाद हमारे पास आ गया 19, दैट इज 2000 हो गया ए, और उसके बाद हो गया सी, ठीक है। D B E A C, D B E A C, तो फर्स्ट ऑप्शन हो गया करेक्ट। हाँ जी, इस टाइप के क्वेश्चन में अगर आपको दो भी पता होता या तीन भी पता होती तब भी आपकी जो क्रोनोलॉजी है वो बन जाती। तो इस टाइप के जितने भी पेयरिंग में क्वेश्चन है वो बिल्कुल आपके लिए लॉटरी का काम करेंगी, मतलब आपका जो प्रोबेबिलिटी है क्वेश्चन के आंसर की वो ज़्यादातर बिल्कुल करेक्ट होगी। क्यों? अगर आपको दो तीन का भी सीक्वेंस पता है तो आप यहाँ से एलिमिनेशन मेथड यूज करके सॉल्व कर सकते हो। चलिए आगे बढ़िए। तो आंसर वन है और इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसमें आपको डिटेल में मिल जाएगा, है ना। आगे बढ़ते हैं, चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट डायरेक्ट क्वेश्चन है, थोड़ा सा लॉजिकल क्वेश्चन दे दिया। क्या दे दिया? Which of the following value indicates that each women is being replaced by one daughter leading to a stable population over the time. कह रहे हैं कि कौन सा इसमें सोशल इंडिकेटर ऐसा है जो ये दर्शाता है कि एक फीमेल, ठीक है, एक डॉटर से रिप्लेस हो रही है। अब इन टर्म्स को समझते हैं पहले, इनका मतलब क्या है, तो आंसर हमें इजीली मिल जाएगा, ठीक है। ये है आपका case fertility rate. Case fertility rate क्या होता है? सपोज करो कि कोई यहाँ पे फेमाइन आई या फिर कोई, आ, कोई ऐसी भुखमरी आ जाती है या फिर कोई ऐसी बीमारी आ जाती है जिसमें हमें ये बताता है कि उस बीमारी से कितने डेथ्स हुए और कितने ठीक हुए, ठीक है। तो केस फर्टिलिटी रेट ये तो नहीं हो सकता, ये हमें ये बताता है कि स्पेसिफिक केसेस कितने दर्ज हुए और उनमें से कितने मर गए, ठीक है। तो ये तो नहीं हो सकता। नेक्स्ट, नेट रिप्रोडक्शन रेट और ग्रॉस रिप्रोडक्शन रेट, इन दोनों में से आंसर हो सकता है। अब कौन सा आंसर सटीक रहेगा ये आप खुद ही गेस कर लोगे। देखो टीएफआर क्या होता है, टोटल फर्टिलिटी रेट हमें ये बताता है कि ऑन एन एवरेज एक वुमेन, ऑन एन एवरेज एक वुमेन जो है कितने चिल्ड्रन को जन्म देती है, ठीक है। यहाँ पे इंडिया में टोटल फर्टिलिटी रेट है 2.1, एक फीमेल 2.1, ठीक है। ऑन एन एवरेज हम पूरा ऑल ओवर इंडिया नापे या फिर मेजर करें तो 2.1, ठीक। ये टीएफआर भी नहीं हो सकता, टीएफआर में तो दोनों ही हैं, बॉयज भी हैं और गर्ल्स भी हैं। अब हमारे पास कॉन्सेप्ट है, देखो ये भी नहीं है, हमारे पास कॉन्सेप्ट है एनआरआर और जीआरआर। अब सबसे पहले समझते हैं कि ग्रॉस रिप्रोडक्शन रेट क्या होता है। देखो ग्रॉस रिप्रोडक्शन रेट ये है कि एक वुमेन, एक वुमेन कितने डॉटर को जन्म देती है, ठीक है, एक वुमेन कितने डॉटर को जन्म देती है, इसको हम बोलते हैं ग्रॉस रिप्रोडक्शन रेट, ठीक। अब इसमें जितने भी डॉटर्स हैं, इसमें दो तरह के, एक जो डॉटर अलाइव है मतलब जो जीवित है, प्लस दूसरा होता है जो मोर्टेलिटी, जिसको हम बोलते हैं डेथ। इसमें दोनों चीजें आ जाती हैं, ग्रॉस में दोनों चीजें आ जाती हैं, वन इज अलाइव जो डॉटर अलाइव है, प्लस जो डेथ होगी जिसकी वो भी, तो ग्रॉस में दोनों चीजें आ गई। अब ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि value indicates that each women is being replaced, एक वुमेन रिप्लेस्ड की गई। अब रिप्लेस तो तभी होगा जब जीवित रहेगा। तो नेट रिप्रोडक्शन रेट में क्या आता है, सिर्फ नेट रिप्रोडक्शन रेट में सिर्फ एक ही चीज आता है, वन डॉटर जो क्या है अलाइव है, मतलब जिंदा है, मोर्टेलिटी इसमें शामिल नहीं होता। क्या डिफरेंस है, ग्रॉस रिप्रोडक्शन रेट में अलाइव डॉटर और डेथ डॉटर दोनों ही आ गई, ठीक है, विद हिज या with her reproductive age. Reproductive age कितनी होती है, 15 साल से 49 ईयर तक, ठीक। अब एनआरआर शो कर रहा है कि वन डॉटर विच इज अलाइव, ठीक है, जो जीवित है। तो इसीलिए ये वाला कॉन्सेप्ट एनआरआर अगर 1 होगा तो एक वुमेन एक डॉटर को रिप्लेस कर पाएगी, है ना। तो ये क्वेश्चन था, तो NRR is equal to 1 ये बिल्कुल करेक्ट होना चाहिए। जीआरआर इक्वल टू 1 वो करेक्ट नहीं होगा क्योंकि इसमें दोनों आ गए, डेथ भी और अलाइव भी, ठीक। तो एक डॉटर एक, एक मदर, मतलब एक डॉटर को या एक वुमेन एक डॉटर को रिप्लेस करेगी, एनआरआर इक्वल टू 1। बात किसमें हो रही है, सिर्फ अलाइव की। चलिए आई होप कि कॉन्सेप्ट समझ आ गया होगा। नेक्स्ट टाइम अगर कोई क्वेश्चन आएगा तो आप उसका आंसर दे पाओगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक। वही है दैट एनआरआर 1 होगा, then the female population will be exactly replace itself into a new generation. एक फीमेल एक डॉटर, ठीक है, वो next generation is equal to 1। अगर ये होगा कि फीमेल जो डॉटर्स हैं, अगर डॉटर ये अगर लेस देन 1 है, दैट मीन्स कि नंबर ऑफ डॉटर्स कम है नंबर ऑफ फीमेल से, चलिए नंबर ऑफ वुमेन से। अगर ये मोर होता है, मोर कहने का मतलब नंबर ऑफ डॉटर्स ज़्यादा है, ठीक। चलिए, और इक्वल टू 1 कहने का मतलब एक डॉटर एक वुमेन और एक डॉटर, ठीक। आई होप ये बात समझ आ गई होगी।
इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा आप। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री देखो क्या है। क्वेश्चन नंबर थ्री थोड़ा डायरेक्ट है, इसमें पूछ रहा है as per national health survey. अब ये कितनी बार हमने अपने सेशन में ही बोला है N F H S five, N F H S four की रिपोर्ट तो अब नहीं पूछेगा। N F H S two thousand nineteen twenty में ये जो रिपोर्ट है अभी भी यही सबसे ज़्यादा वैलिड या फिर ऑथेंटिक है ये वाली रिपोर्ट। इसमें I M R, M M R, crude birth, आपका बर्थ रेट, डेथ रेट जो भी है इसमें सेक्स रेशियो, वो अच्छे से कर लीजिए, आपको में एग्जाम में आने के चांसेस बिल्कुल हैं। हरियाणा में एग्जाम आ रहा है असिस्टेंट प्रोफेसर का भी एचपीएससी और पीजीटी का भी, दोनों में ही ये इंपॉर्टेंट है, थोड़ा ध्यान में रखिएगा। चलिए इसके अकॉर्डिंग पूछ रहा है कि number of female per thousand males during the survey period 1921। हाँ जी, तो सेक्स रेशियो इसमें क्या रहा था, तो डायरेक्ट क्वेश्चन है, दैट इज 1020, 1020। पहले हमारे पास जो सेक्स रेशियो है वो 943 थी, अब कहीं ना कहीं बेटर है 2011 के हिसाब से। अभी सेक्स रेशियो अब थोड़ा उल्टा ही हो गया, गर्ल्स थोड़ा ज़्यादा होगी एज कंपेयर टू बॉयज़। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन है, इसको थोड़ा याद रखना है। अपकमिंग एग्जाम के लिए एक चीज़ और नोट कर लीजिए, टोटल सेक्स रेशियो तो 1020 है फीमेल्स, बट हाँ क्वेश्चन ये ना पूछ ले कि रूरल और अर्बन क्या है, तो रूरल में है 1037, रूरल में ज़्यादा है, और अर्बन में है 985, अर्बन में फिर फिलहाल भी फिलहाल कम ही है, ठीक है, 1000 से। चलिए तो और अगर हम बात करें सेक्स रेशियो एट बर्थ, ठीक है, अगर सेक्स रेशियो एट बर्थ बात करें तो इसमें 919 था एन एफ एच एस फोर में, 929 हो गया है एन एफ एच एस फाइव में, ठीक है, सेक्स रेशियो एट बर्थ की अगर हम बात करें। चलिए नेक्स्ट आगे डिस्कस करते हैं। अब ये क्वेश्चन हमने इसमें डिटेल में वीडियो भी बनाया था। अब इसमें क्या बोल रहे हैं, नेशनल हेल्थ सर्वे 2020 और 2017। एक बात ध्यान रखिएगा, जो इसके गोल्स हैं ज़्यादातर गोल्स इसके 2025 तक कंप्लीट होने हैं, ठीक। तो 2025 तक जो एग्जाम हो रहा है, जो जितने भी एग्जाम्स हैं तब तक इसको कैरी करके चलिएगा अपने नोट्स में। आइए क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, कह रहा है करेक्ट ऑब्जेक्टिव्स क्या है ये बता रहा है, ठीक। अब इसके लिए क्या करते हैं हम, जो ये रिपोर्ट है पहले रिपोर्ट को देखते हैं। इस रिपोर्ट में reduce infant mortality rate to 28 by 2019, 28 की बात की गई है, बट यहाँ की गई है बात 30 की, तो ये गलत हो गया। नेक्स्ट अंडर 5 मोर्टेलिटी रेट 23 और यहाँ पे बात की गई है 20, तो ये भी गलत हो गया। नेक्स्ट एमएमआर कितना है, एमएमआर शुड बी 100 बाई 2020, तो यार 20 तक 100 की बात की गई, बट यहाँ पे 100 ही है, बिल्कुल सही है। टोटल फर्टिलिटी रेट टीएफआर 2.1 की बात, तो ये भी करेक्ट है 2.1। लाइफ एक्सपेक्टेंसी शुड बी कितनी, 70 ईयर, 70 ईयर होनी चाहिए, तो ये भी सही है, ठीक है। तो सी डी ई जो है हमारा करेक्ट है। हाँ जी, छोटी सी पॉलिसी है और इस पॉलिसी के कुछ ही पॉइंट, 15 पॉइंट हमने डिस्कस किए थे। अगर आप इतना भी कर लोगे तब भी ये वाला टॉपिक आपका कवर हो जाएगा। अब एग्जाम बहुत क्रूशियल है, एक एक क्वेश्चन की वेटेज है। जब भी नेट जेआरएफ का कट ऑफ लगता है कि क्वेश्चन वेटेज है उस पर, ठीक। और आप जब भी एग्जाम के कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, एक एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कट ऑफ के लिए। चलिए इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, पूरी डिटेल आपको पंद्रह के पंद्रह पॉइंट यहाँ मिल जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव देखो। हाँ जी, क्वेश्चन नंबर फाइव भी सोशल इंडिकेटर टाइप का ही है। During how many first completed days of life the death of a baby defined as the national neonatal death. Neonatal death, नवजात शिशु की जो डेथ हो जाती है। जितने भी कैंडिडेट समझदार हैं वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को अंडर एस्टिमेट बिल्कुल नहीं करते। अभी जितने भी बच्चे आप लोग पीजीटी या फिर असिस्टेंट प्रोफेसर हरियाणा की तैयारी कर रहे हो, एक चीज अंडर एस्टिमेट बिल्कुल मत करना, प्रीवियस ईयर के question direct direct question factual based आएंगे ही आएंगे। अब ये क्वेश्चन दो बार पहले आ चुका है यूजीसी में, एक बार फिर पूछ लिया उसने, है ना, न्यूनेटल मोर्टेलिटी रेट। जितने भी पुराने पेपर की तैयारी कर रहे हैं प्रीवियस ईयर, उनका क्वेश्चन ये बिल्कुल करेक्ट होगा, उनको इधर उधर देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। चलिए, तो फर्स्ट 28 कंप्लीटेड डेज से पहले अगर डेथ हो जाती है बच्चे की तो उसको हम बोलते हैं नियोनेटल डेथ, ठीक है, मतलब नवजात मृत्यु बच्चे की 28 डेज के अंदर। अब ये भी क्वेश्चन बन चुका है, ठीक, तो ये तो बात ध्यान में रखिएगा ही। और एक टर्म्स और देख लीजिए साथ में, कई बार ये टर्म्स आ जाती है perinatal mortality rate. Perinatal mortality rate कितने डेज के अंदर डेथ, तो इसमें क्या होता है, जो जेस्टेशन पीरियड होता है ना गर्भकाल में, तो गर्भकाल में 28 डेज, 28 वीक से ज़्यादा, 28 वीक से ज़्यादा और बर्थ के विद इन सेवन डेज, बर्थ के विद इन सेवन डेज और जेस्टेशन पीरियड जो गर्भ का पीरियड है 28 वीक के बाद अगर बच्चे की उस ड्यूरेशन में डेथ हो जाती है, चाहे माँ के पेट में 28 वीक के बाद, चाहे बर्थ के सेवन डेज से पहले, तो उसको हम बोलते हैं पेरिनेटल मोर्टेलिटी रेट, ठीक है, प्रसवकालीन मृत्यु दर। इस बात को ध्यान रखिएगा, अपकमिंग एग्जाम में आने के चांसेस बन जाते हैं। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर सिक्स। हाँ जी, क्वेश्चन नंबर सिक्स, जितने भी नीति आयोग की पब्लिकेशंस हैं, और नीति आयोग क्या करता है, एक थिंक टैंक है, है ना, पूरा सपोर्ट करता है गवर्नमेंट को। जो जितनी भी इसकी पब्लिकेशंस हैं और जितने भी आरबीआई की बुलेटिन्स होते हैं या आरबीआई के जो भी रिलीज होता है ना, प्रेस रिलीज, वहां से यूजीसी क्वेश्चन पूछ लेता है। अब नीति आयोग के जितने भी प्रेस रिलीज होंगे वहां से ये क्वेश्चन उठाता ही है, हर बार कुछ ना कुछ क्वेश्चन डाल देता है। इसमें क्या है, अब जैसे एसडीजी गोल्स उसका डाला हुआ है, नेक्स्ट एग्जाम में डेफिनेटली आएगा वो SDG goal state wise. Next, अब इसमें स्टेट एनर्जी एफिशिएंसी इंडेक्स 2023 में, अब क्वेश्चन बिल्कुल डायरेक्ट पूछा, कहीं पजल होने की जरूरत नहीं। अगर इस इंडेक्स में आपने सिर्फ ये देखा कि टॉप पे कौन सी, कौन सी स्टेट है, आंसर आपका बन गया, ठीक। तो इसमें पूछ रहा है कि which state record highest Secure top most rank in state energy efficiency index 2023। तो टॉप मोस्ट है कर्नाटका नंबर वन पे, ठीक। अपकमिंग एग्जाम के लिए भी तैयारी कर लीजिए, लिस्ट में कौन है, टॉप में कौन है। ये देखिए, एक होते हैं फ्रंट रनर्स, एसडीजी में भी सेम है, फ्रंट रनर है और उसके बाद ये अचीवर्स है, ठीक है, एस्पिरेंट की कैटेगरी है उसमें भी। नेक्स्ट, अब जिसका भी स्कोर मोर देन 60 रहा है उसका देखो वो कौन है, सेवन स्टेट्स है फ्रंट रनर कैटेगरी, और कर्नाटका नंबर वन पे है, स्कोर कितना है 86.5 out of 100। Next Andhra Pradesh 83, Haryana भी इसमें, हरियाणा, केरला, महाराष्ट्र, पंजाब एंड तेलंगाना, ठीक, ये फ्रंट रनर 60 से ज़्यादा जिनका स्कोर है। दूसरी कैटेगरी अचीवर्स 50 टू 59.75, अब इसमें टू स्टेट्स हैं, Assam and Uttar Pradesh. Next contenders 30 to 49.75 की लिस्ट में Goa, Jharkhand, Tamil Nadu. Next aspirant, aspirants वो हैं जो लो अचीवर्स कह लो, 30 से जिनका कम स्कोर है, ठीक है। नेक्स्ट, अब इसमें भी कुछ स्टेट ऐसे हैं जिन्होंने थोड़ा सा जंप ज़्यादा किया है, बट आप ये वाला डाटा जो है, ठीक है, ये अच्छे से कर लीजिएगा, ठीक। चलिए, तो जितने भी पॉइंट्स है एक बार इनके यहाँ से भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, और जो पब्लिकेशन है इनको भी रीड आउट करके नोट्स अपने जरूर तैयार कर लीजिए। नोट्स चाहे कोई आपको बोले ना बोले कि नोट्स में टाइम बर्बाद होता है, बट नोट्स आपके काम आते हैं क्विक रिवीजन के। जितने अगर आप एक क्वेश्चन लिखते भी हो कहीं, तो हमारे कहीं ना कहीं माइंड में तो छप जाता है वो, और एग्जाम में सही होने के चांसेस ज़्यादा बन जाते हैं। आगे बढ़िए। What is the permissible limits for foreign direct investment in India's defense industry through government route? FDI आएगा या तो गवर्नमेंट रूट से या ऑटोमेटिक रूट से, ठीक। अब हर एक सेक्टर में पता करना तो पॉसिबल नहीं है, फिर भी आप रफली जो मेन मेन सेक्टर है ना गवर्नमेंट के, इंश्योरेंस सेक्टर, डिफेंस सेक्टर, ठीक है, ये ऑटोमोबाइल सेक्टर, इनमें देख लीजिएगा कि एफडीआई कितना है। ज़्यादातर एफडीआई 100% ही है, बट जरूरी नहीं है कि वो दोनों रूट से 100% हो। अब यहाँ पे डिफेंस में गवर्नमेंट रूट से बिल्कुल सही है कि 100% है, बट अब नेक्स्ट टाइम क्वेश्चन ना आ जाए, क्वेश्चन बने अगर ऑटोमेटिक रूट से कितना है, ठीक, गवर्नमेंट रूट से गवर्नमेंट की परमिशन की जरूरत पड़ेगी, ऑटोमेटिक रूट से नहीं पड़ेगी। The FDI limit for companies seeking new defence industrial licenses 74% है ऑटोमेटिक रूट से, और गवर्नमेंट रूट से 100%, ठीक, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो एक बार आप रफली लिस्ट डिटेल में एनालिसिस कर लीजिएगा, कितने कितने सेक्टर दोनों ही रूट कर लीजिए, क्योंकि क्वेश्चन अब दोनों रूट से बन सकता है। आगे बढ़ते हैं।
Choose the correct chronological sequence in ascending order. Next जो सेशन रहेगा हम माइक्रो स्टार्ट करेंगे, तो उसमें भी हमें ये मैच द फॉलोइंग या फिर मैच पेयर मैच वाले क्वेश्चन जरूर मिलेंगे, ठीक है। मैक्रो में भी इस टाइप के क्वेश्चन स्कोरिंग क्वेश्चन है। चलिए एफ आर बी एम एक्ट, ठीक है, fiscal responsibility budget management act 2003, साथ के साथ करते रहिए, आपको पता है मुझे पता है। Nationalisation of bank in India, हाँ जी नेशनलाइज पूछ रहा है तो दो बार नेशनलाइज हुआ था, एक 1969 और दूसरा 1980। वेरी गुड। 1969 में कितने बैंक नेशनलाइज हुए थे? 14। और उसके बाद 1980 में कितने बैंक्स हुए थे? ठीक है, 8 बैंक्स। तो अगर हम फर्स्ट भी देखें, यहाँ कहीं मेंशन तो नहीं किया हुआ, तो 1969 डेट आ सकती है। नेक्स्ट आगे देखो, सेकंड फाइव ईयर प्लान की जो डेट है 1956 टू 1961। हाँ जी, five year second five year plan based on which model, question बन सकता है, बट इजी क्वेश्चन है, मुझे लगता है आपको आता है तो कमेंट कर दीजिएगा कि इसमें क्या बनेगा। Second five year plan based on. Next SIDBI, SIDBI 1990 bank setup हुआ, एपेक्स बैंक है इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट का। Next EXIM, export import bank of India, EXIM bank 1982। ठीक, आई होप कि अब आपकी जो क्रोनोलॉजी है वो बन जाएगी। सबसे ओल्डेस्ट देखते हैं, सबसे oldest second five year plan, ठीक है, सी। तो ये यूजीसी बहुत स्मार्ट है, सब में सी दे दिया। ठीक, 56 के बाद नेक्स्ट डेट हमारी जा रही है 1969, दैट इज बी। ठीक है, बी। अब ये दो क्वेश्चन आ सकते हैं, ये दो एलिमिनेट हो गए। नेक्स्ट, उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास ऑप्शन बनेगा 1982, 1982 दैट इज ई। उसके बाद हमारे पास ये जा रहा है ई, और उसके बाद 1990 डी, और उसके बाद ए। ठीक है, तो हमारे पास डी एंड ए, तो हमारा बन गया फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट। अगर आपको दो या तीन भी आते थे तब भी आप एलिमिनेशन मेथड से इसको क्वेश्चन कर सकते हो। ठीक है, तो ज़्यादा इसमें प्रॉब्लम नहीं आएगी। चलिए, तो पहले जितने भी कमिटीज़ हैं, जितने भी एक्ट हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। क्रोनोलॉजी हर बार पूछता है, हर बार। ठीक है, जब हम लोग इंपॉर्टेंट लिस्ट करते हैं ना यूजीसी की प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, बार बार रिपीटेड क्वेश्चन, ये क्वेश्चन बड़े कॉमन से हैं। चलिए, तो ये क्वेश्चन सभी के ठीक होंगे, बस आप गलती मत करना इसमें। ठीक है, जितने भी स्कोरिंग स्कोर आप लेते हो, मैक्सिमम 95% बच्चों के ये क्वेश्चन सही होते हैं, इसमें गलत होने के चांसेस नहीं है। Next, in which year agriculture in Which agriculture year India's first agriculture census was carried out. दो तीन बार क्वेश्चन ये भी पूछ चुका है कि एग्रीकल्चर सेंसस कितने साल बाद होता है, ठीक है। थोड़ा सा ये भी कमेंट करिएगा ताकि और बच्चे भी समझ पाए कि एग्रीकल्चर सेंसस कितने टाइम के बाद होता है इंडिया में। चलिए, तो फर्स्ट एग्रीकल्चर सेंसस, हाँ जी, 1970। उम्मीद है कि आप भी साथ के साथ अपने आप को इवेल्युएट कर रहे हो और जितने भी ये 20 क्वेश्चन है ये तो आपके आंसर बनेंगे ही बनेंगे, रिलेटेड भी आप तैयार कर लीजिएगा। तो 1970, 71, अभी तक 11 सेंसस हो चुके हैं टिल 2022। अब उसके बाद ये 11 की ये डेट देख लीजिए, 1917 71 फर्स्ट टाइम हुआ था, फिर ये फाइव फाइव ईयर के गैप लगभग, ठीक है, होते रहे। अभी जो लेटेस्ट है 21-22 वाला, ठीक। चलिए, मतलब 2010 से यहाँ 2011, फिर उसके बाद गैप हो गया, लेकिन अभी टोटल कितने हैं 2022 तक 11 एग्रीकल्चर सेंसस। चलिए next question number 10। Question number 10 क्या कह रहा है? Which organisation has developed UPI system in India. हाँ जी, इंडिया में यूपीआई सिस्टम लॉन्च किसने किया था? ठीक, राइट आंसर की तरफ चलते हैं। अब ये वाला जो आंसर है एनपीसीएल, बट हालांकि इसका जो राइट आंसर है दैट इज एनपीसीआई, एल की जगह आई है, बट कोई इशू नहीं है, ठीक है, समझने वाला ही कॉन्सेप्ट है। सो NPCI national payment corporation of India 2016 में ये स्टार्ट हुआ। चलिए, तो यहाँ डेट भी मेंशन है। चलिए नेक्स्ट एक और क्वेश्चन, मैच द फॉलोइंग। अब ये वाला जो मैच द फॉलोइंग है, नंबर 1 है नीति आयोग। अब नीति आयोग क्या करता है, गवर्नमेंट प्लानिंग कमीशन से रिप्लेस हुआ है तो गवर्नमेंट की हेल्प करेगा, तो गवर्नमेंट की नंबर 1 हेल्प करता है थिंक टैंक है, ठीक है, जितनी भी थिंकिंग है वो गवर्नमेंट के बिहाफ से सोच के गवर्नमेंट को बताता है ये करना चाहिए ये नहीं। उसके बाद एक टेक्निकल नॉलेज सपोर्ट भी देता है, ठीक है, गवर्नमेंट को नॉलेज सपोर्ट भी प्रोवाइड करता है। तो ए का 4, ये दोनों में से आंसर हो सकता है, ये दो एलिमिनेट हो गए। नेक्स्ट, एक्सलरोड की जो थ्योरी है, एक्सलरोड की गेम थ्योरी है। गेम थ्योरी क्या कहती है, अगर अपोनेंट आपके खिलाफ कुछ कर रहा है तो आप भी सेम करो, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं tit for tat theory, tit for tat strategy, that is first game theory में से। नेक्स्ट, तो ये हो गया 1, ठीक, तो हमारा ये वाला आंसर जाना चाहिए। नेक्स्ट, जोसेफ स्टिग्लिट्ज। अब जोसेफ स्टिग्लिट्ज की जो थ्योरी है वो है हमारी एफिशिएंसी वेज थ्योरी। कहते हैं कि अपने एम्प्लॉय को एफिशिएंट वेज प्रोवाइड करो ताकि कंपनी ग्रोथ करती रहे, ठीक है, तो efficient Stiglitz efficiency wage theory, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास India's first 5 year plan. हाँ जी, फर्स्ट 5 ईयर प्लान मॉडल कौन सा था, हैरोडोमर, ठीक है, एग्रीकल्चर पे ज़्यादा फोकस किया। नेक्स्ट, अभी इसके आर्किटेक्ट कौन थे, के एन राज। हाँ जी, ये ध्यान रखना, आर्किटेक्ट कौन थे, K N Raj, second 5 year plan के। अगर क्वेश्चन आ जाता है who is architect of Indian इंडियन इकोनॉमिक प्लानिंग, ठीक है, जो ये फाइव ईयर प्लानिंग है इसका आर्किटेक्ट, आर्किटेक्ट कौन था इंडिया में, थोड़ा सा कमेंट करिएगा इसको, ठीक है। आउट ऑफ द बॉक्स है बट I know बहुत सारे बच्चे इस, इसका आंसर जानते हैं, ठीक। अगर नहीं भी जानते हो तो हम सेपरेट बाद में कमेंट कर देंगे कि who is architect of Indian economic planning, specially five year plans, ठीक। तो यहाँ थर्ड ऑप्शन हमारा करेक्ट है। चलिए, तो ये स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नीति आयोग थिंक टैंक का काम करता है, नॉलेज सपोर्ट प्रोवाइड करता है, ठीक है, और गवर्नमेंट की हेल्प भी करता रहता है। रॉबर्ट एक्सलरॉड की game theory, tit for tat, तो उसके भी कुछ पॉइंट्स हैं, बट हाँ आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए हिंदी इंग्लिश दोनों में। चलिए क्वेश्चन नंबर 12, लास्ट क्वेश्चन है इंडियन इकोनॉमी का। अब इसमें क्या कह रहा है, अगेन पूछ लिया है कुछ एक्ट क्रोनोलॉजी। हाँ जी, ये एक्ट इतने स्वीट हैं, इतने बढ़िया हैं कि बार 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 यही एक्ट पूछ लेते हैं। जब भी इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं ना तो माइंड में एक हो जाता है, हाँ ये क्वेश्चन मेरा गलत नहीं होगा, ठीक होगा, ठीक है। अब यहाँ पे चिट फंड एक्ट, अब ये chit fund act 1982, next Exim import bank act पूछ रहा है। अगर हम एग्जिम बैंक करें तो बैंक 1982 में ही आया था, बट अगर हम एक्ट की बात करें तो 1981, एक साल पहले आया act. Next prevention of money laundering act, हाँ जी ये क्वेश्चन क्या है, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, पिछला पेपर उठा के देखोगे तो सेपरेट क्वेश्चन पूछा है, prevention of money laundering act came into which year, ठीक है, तो ये 2002 में, ठीक है। आई होप क्लियर है सबको। नेशनल हाउसिंग बैंक, अब नेशनल हाउसिंग बैंक तो आया 1988 में, बट एक साल पहले ही इसका एक्ट आ गया। Next regional rural bank setup हुआ 1975 में, बट इसका एक्ट माना जाता है एक साल बाद। अब 1976 इसका एक्ट की डेट है। आई, I don't know कि पहले सेटअप हो गया फिर बाद में एक्ट आया, ठीक। अब इसमें आपके देखो जितने भी क्वेश्चंस हैं वो सब नियर अबाउट पूछे हुए हैं। सबसे बाद में आपका बनेगा सी, क्योंकि सबसे बाद में है 2002, तो जिसका भी सी सबसे लास्ट है, एक ऑप्शन ये भी है आपके पास जो सबसे लास्ट है, ठीक है, उसको देख लो, तब भी आपकी कहानी बन जाएगी। तो यहाँ पे आपका एक ही में है सी, फिर भी हम इसको आगे सॉल्व करते हैं, क्रॉस वेरीफाई करना बहुत जरूरी है, ठीक है। चलिए चिट फंड सबसे पुराना है हमारे पास ई, ठीक है। नेक्स्ट उसके बाद हमारे पास आ गया बी, नेक्स्ट उसके बाद है ए, एंड नेक्स्ट हमारे पास 1987 डी, ठीक है, और उसके बाद हमारे पास है दैट इज सी। तो यही option E B A D C, ठीक है।
एक बार रफली आप ये कर लीजिए कि सबसे बाद में कौन आया, सबसे पहले कौन आया, ठीक है। अगर फिर भी नहीं आ रहा तो इसको मैच करके आप थोड़ा सा क्रोनोलॉजी सेट कर लीजिए। अगर हम देखें सबसे पहले कौन आया, सबसे पहले यहाँ पे, अ, 1976, तो ई होना चाहिए सबसे पहले, तो ई दो में पहले था, ठीक है। अब आपको डबल श्योर हो जाएगा कि आंसर आपका फर्स्ट ही निकलेगा, ठीक। तो ये तब है अगर आपको फर्स्ट और लास्ट का ही पता है, तब भी चांसेस हैं कि आपकी क्रोनोलॉजी ठीक बनेगी। चलिए, लेकिन फिर भी तुक्का नहीं मारना, ये क्वेश्चन ज़्यादातर, ठीक है, 95% प्रोबेबिलिटी है बिल्कुल सही होंगे। चलिए, और कई बार तो गलती हमसे खुद भी हो जाती है, क्वेश्चन सही करके आते हैं बट रॉन्ग हो जाता है, ठीक है, कुछ ना कुछ माइंड में चल रहा होता है कुछ और। चलिए इसको अंडरलाइन कर लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। मनी एंड बैंकिंग से, हाँ जी, नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने? आठ। बहुत प्यारे प्यारे से क्वेश्चन है यहाँ भी, जितने भी आठ में से मैक्सिमम आपके सही होंगे। देखते हैं, पाँच क्वेश्चन तो डायरेक्ट हैं, ठीक है, बाकी तीन क्वेश्चन थोड़ा सा उसमें माइंड यूज करना पड़ेगा आपको। Consider the following statement regarding RRBs, regional rural banks. एक बात बिल्कुल, एक तो नाबार्ड को कभी भी अंडर एस्टिमेट मत करना, ठीक है, और आरआरबीज को अंडर एस्टिमेट मत करना, बार बार पूछा जाता है यहाँ से। नाबार्ड किस कमीशन से आया, आरआरबी किस कमीशन से आया, ये क्वेश्चन बड़ा कॉमन है। देखो RRB was set up on the basis of recommendation of Narasimham working group 1975। हाँ जी, प्रीवियस ईयर में भी आ चुका है, पीजीटी लेवल पे भी आ चुका है, बिल्कुल करेक्ट है। Next, the largest proportion of equity of RRBs is held by its sponsor bank. RRBs में तीन शेयर है, हम लोग लाइव डिस्कस कर रहे थे ना सेशन, तब उसमें बच्चों ने डिस्कस भी किया था कि तीन इसमें बिल्कुल ठीक है, क्योंकि आप बहुत अपडेटेड हैं कई बच्चे। चलिए फिफ्टी परसेंट है इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट का, और फिफ्टीन परसेंट किसका है, स्टेट गवर्नमेंट का। बाकी स्पॉन्सर का कोटा कितना है, जो स्पॉन्सरिंग कोटा है वो है हमारे पास थर्टी फाइव परसेंट। तो इसमें कह रहा है कि लार्जेस्ट प्रोपोर्शन स्पॉन्सर बैंक का है, जो गलत है सही है, जो गलत है, ठीक है। तो बी तो आंसर होना नहीं चाहिए, तो जहाँ बी है उसको हटा दो। अब हमारे पास तीनों में से एक आंसर हो सकता है। आगे बढ़िए, NABARD coordinates all the activities of RRBs. ये जितना भी नाबार्ड एग्रीकल्चर और रूरल डेवलपमेंट में एपेक्स बॉडी है, जैसे आरबीआई फाइनेंशियल सिस्टम में एपेक्स बॉडी है, वैसे नाबार्ड भी रूरल और एग्रीकल्चर फाइनेंस में नाबार्ड बिल्कुल एपेक्स है। तो ये क्या करता है, कोऑर्डिनेट करता है आरआरबीज को, बिल्कुल सही है, तो सी भी सही है। Next, RRBs are lead banks. Lead banks वो होती हैं जो प्रायोरिटी बेसिस पर लोन प्रोवाइड करते हैं, ठीक है, क्रेडिट फ्लो को बढ़ाने के लिए। अब ये स्पेशली लीड बैंक ऐसे होते हैं जो स्पेशली लीड बैंक एक्ट 1969 के तहत सेटअप किए गए हैं, ठीक है, रूरल फाइनेंस को थोड़ा बढ़ाने के लिए। लेकिन लीड बैंक नहीं है ये, ये कौन सा बैंक है? शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक है आरआरबीज। ठीक, तो ये भी हमारे पास गलत हो गया D. Next, RRBs are provided refinance through NABARD. RRBs को पैसा कौन देता है? नाबार्ड, बिल्कुल सही है। तो हमारे पास ए, सी और E, A C E, first option correct है। ठीक, तो I hope कि जितने भी यहाँ तक हमने क्वेश्चन किए हैं कुछ ना कुछ आपने नया सीखा होगा जरूर। आगे बढ़ते हैं। ठीक, ज़्यादा जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करनी, एक एक करके क्वेश्चन समझते रहिए, स्क्रीनशॉट लेते रहिए। ठीक है, ये आरबीआई नाबार्ड के और वर्किंग है। ठीक, और एक एक पॉइंट क्या यस है क्या नो है वो भी आपको मिल जाएगा। क्वेश्चन टू देखो, इसमें ये इजी है, है ना, ये सबका आंसर सही होगा। Which of the following is not instrument of monetary policy. हाँ जी, मौद्रिक नीति का कौन सा एक जो साधन है या फिर एक इंस्ट्रूमेंट है वो नहीं है। हाँ जी, मॉनेटरी पॉलिसी, तो राइट आंसर की तरफ चलते हैं। इसमें टैक्स रेट फिस्कल पॉलिसी का पार्ट है, बाकी CRR, open market operation, bank rate, ये मॉनेटरी पॉलिसी। ठीक, तो हमारा राइट आंसर होना चाहिए टैक्स रेट। ठीक है, तो इस पर ज़्यादा फोकस नहीं करते, कुछ एक्सप्लेनेशन की तरफ चलते हैं। अब ये देखो, that one is most important, PGT level पे ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हाँ जी, क्या कह रहा है? क्वांटिटेटिव इंस्ट्रूमेंट और क्वालिटेटिव इंस्ट्रूमेंट, ये सब bank rate, repo rate, reverse repo rate. अब रिवर्स रेपो रेट की जगह ही एक दूसरा, ठीक है, यूज हो रहा है एसडीएफ। क्या मतलब है इसका? Standing deposit facility. अब हमेशा ये कितना थोड़ा सा रेपो रेट उससे थोड़ा सा कम होगा, रेपो रेट 6.25 अभी समथिंग है। अब ये SDF rate reverse repo rate का ही काम कर रहा है, बट इसमें कोलेटरल सिक्योरिटी की जरूरत नहीं है। जितना भी सरप्लस फंड रहेगा ना मार्केट में, सरप्लस फंड आरबीआई खुद अपने पास रख लेगा। ठीक, बदले में इसमें सिक्योरिटी की जरूरत नहीं पड़ती। अगर आरबीआई लोन ले रहा है तो बदले में सिक्योरिटी देगा, बट एसडीएफ में कोई सिक्योरिटी नहीं देनी पड़ती। ठीक, नेक्स्ट, तो विदाउट एनी कोलेटरल सिक्योरिटी, एक बात याद रख लीजिएगा, ये अप्रैल 2022 में इंट्रोड्यूस किया था, तो क्वेश्चन बन जाता है कि कौन सा कंपोनेंट या फिर कौन सा इंस्ट्रूमेंट कब लॉन्च किया था। आगे बढ़िए, C R R, S L R, M S F, open market operation, ये सब क्या है? क्वांटिटेटिव। अब qualitative, margin requirement, consumer credit regulation, guidelines, rationing of credit, moral suasion, direct, ठीक है, एक्शन, ये सब क्वालिटेटिव। बल्कि टैक्सेस, गवर्नमेंट स्पेंडिंग और बोरोइंग, हाँ जी, किसका पार्ट है, किसका कंपोनेंट है? Fiscal policy.
चलिए अब ये वाली जो क्वेश्चन है लिस्ट वन लिस्ट टू, इसमें जरूर एक्सरसाइज आपको करनी पड़ी होगी, क्योंकि यहाँ से यूजीसी ने थोड़ा सा ट्रिक यूज किया, ये क्वेश्चन बीच में से पूछ लिया, ठीक है ना, तो ईयर पूछा, अब उन पॉलिसीज जो उनकी रिपोर्ट थी ना उसके बीच में से पूछ लिया। अब नरसिम्हम कमेटी रिपोर्ट वन जो है 1991 और टू जो है बैंकिंग से ही रिलेटेड है ये सब 1998, बट हाँ क्या पूछ लिया, बीच में से पूछ लिया। हम राइट आंसर की तरफ चलते हैं यहाँ पे जो यूजीसी ने पूछा है, तो इसमें RBI should withdraw 91 days treasury bill from market, ठीक है, बल्कि बैंकिंग सेक्टर रिफॉर्म से ही कमेटी है ये। नेक्स्ट घोष कमेटी रिपोर्ट। अब जो घोष कमेटी रिपोर्ट है ये है 1992 की, fraud and malpractices in bank, जो भी फ्रॉड वगैरह चल रहे हैं उसको, उसके बारे में कमेटी अपनी रिपोर्ट दी। Next Padmanabhan committee, Padmanabhan committee again style of inspection of follow up by central bank, central bank ने एक या फिर कमेटी कह लो सेटअप की थी, उसकी डिटेल हम लोग नेक्स्ट पेज पे कर लेंगे। सराफ कमेटी भी बैंकिंग सेक्टर रिफॉर्म से जुड़ी हुई है, ठीक। अब Saraf committee again technological issue in banking, ये तो बहुत ही जो राइट आंसर थे, हम लोग सीधे राइट आंसर पे गए, जो बाकी चीजें हमने डिस्कस नहीं की, ठीक। तो थ्री हो गया first, next three one three one, तो थर्ड हमारा ऑप्शन सही जाएगा। अब करते हैं डिटेल में इसको थोड़ा सा, ठीक। तो सबसे होगी नरसिम्हम कमेटी रिपोर्ट। अब इस कमेटी ने जो अपनी रिकमेंडेशन दी उसमें, ठीक है, एनपीएस की बात की, उसके बाद थोड़ा आरबीआई के रोल के बारे में, कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो, हाँ जो आपका बेजल नॉर्म्स है ना, बेजल नॉर्म्स, जो करंट बेजल नॉर्म्स है उसमें कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो कितना है, ये भी क्वेश्चन बन चुका है, ठीक। चलिए फॉरेन एक्सचेंज, ये जनरल सी बात नहीं की, बट इस कमेटी ने ये वाली बात कब कही ये नहीं मिला आंसर में, ठीक। चलिए नेक्स्ट घोष कमेटी जुड़ा हुआ है फ्रॉड एंड मल प्रैक्टिसेस, और इसकी टाइमिंग देख लीजिए आप 1992, ठीक है। नेक्स्ट टाइम क्रोनोलॉजी बन सकती है। नेक्स्ट पद्मनाभन कमेटी जो है ये रिलेटेड है 1995। अब ये स्पेशली जुड़ा हुआ है managerial and operational efficiency, financial strategies of bank, ठीक, और डेट याद रख लीजिए 1995। चलिए सराफ कमेटी 1994, अब ये स्पेशली टेक्नोलॉजी से जुड़ा हुआ है, बैंकिंग सेक्टर से रिलेटेड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर, थोड़ा सा लॉजिकल क्वेश्चन दे दिया, अब है भी प्यारा सा क्वेश्चन है, the rise in the nominal stock of money cause. हाँ जी, क्या बोल रहा है कि जैसे ही मनी सप्लाई बढ़ेगा क्वांटिटी ऑफ मनी बढ़ेगा, आपने क्यूटीएम भी की होगी क्लासिकल की, आपने केन्स की थ्योरी भी की होगी, है ना। तो इस क्वेश्चन के हिसाब से जैसे ही नॉमिनल स्टॉक या फिर नॉमिनल मनी सप्लाई बढ़ेगी तो केन्स क्या कहता है, जैसे ही मनी सप्लाई बढ़ेगी it will directly impact on rate of interest, ROI पे डिपेंड, आरओआई पे इफेक्ट करेगा। मनी सप्लाई बढ़ा तो रेट ऑफ इंटरेस्ट कम हो जाएगा। बल्कि क्लासिकल क्या बोलते हैं, इस बात को ध्यान से देखिएगा या सुनिएगा, क्लासिकल बोलते थे क्यूटीएम। क्यूटीएम क्या कहता है, quantity theory of money, classical की फिशर की थ्योरी। जैसे ही मनी सप्लाई बढ़ेगा it will lead to money supply lead to inflation, ठीक है, प्राइजेस बढ़ेंगे। बट केन्स कहता है कि फर्स्ट इंपैक्ट इन्फ्लेशन, प्राइजेस में तो बाद में इफेक्ट आएगा, first effect rate of interest पे आएगा। रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होंगे, डाउन। जैसे ही रेट ऑफ इंटरेस्ट डाउन हो गए, अब आपको पता है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट, ठीक है, और इन्वेस्टमेंट का कैसा रिलेशन है, कैसा रिलेशन है, नेगेटिव। जैसे ही हम रेट ऑफ इंटरेस्ट कम करेंगे तो हमारा इन्वेस्टमेंट का लेवल बढ़ जाएगा, ठीक है, इन्वर्स रिलेशन है। तो जैसे ही रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ा, ठीक है, लोग क्या करेंगे, डिमांड फॉर मनी ज्यादा करेंगे, डिमांड फॉर मनी, ठीक है, ज्यादा करेंगे, that was for investment, investment बढ़ेगा। इन्वेस्टमेंट अगर बढ़ा तो प्रोडक्टिविटी इकोनॉमी में ये बढ़ेगा, प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी। एज प्रोडक्टिविटी इंक्रीज, जैसे ही प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हुई तो नेशनल इनकम क्या होगा, नेशनल इनकम भी बढ़ेगा। तो दो चीजें हो रही हैं, मनी सप्लाई के बढ़ने से रेट ऑफ इंटरेस्ट कम हो रहा है। अब यहाँ है increase in equilibrium nominal rate of interest, गलत है ये। Next, reduction in the equilibrium nominal interest rate, बिल्कुल सही है। And rate and increase in equilibrium real income, real income या नेशनल इनकम बढ़ेगा, तो ये सही है, नेशनल इनकम बढ़ेगा और रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होगा, ठीक है। बल्कि national income real income decrease लिखा हुआ है, ये भी गलत है, और नॉमिनल इंटरेस्ट रेट इंक्रीज ये भी गलत है, ठीक है। राइट आंसर हो गया सेकंड। मनी सप्लाई बढ़ा, रेट ऑफ इंटरेस्ट पे इंपैक्ट करेगा एंड नेशनल इनकम या रियल इनकम बढ़ेगी, ठीक। चलिए, तो ये जितने भी हमने अभी बताया ये केन्स कहता है ना, हालाँकि मैक्रो का ही टॉपिक है ये, तो केन्स ये सब बातें कहता है। तो क्लासिकल के अकॉर्डिंग और केन्स के अकॉर्डिंग कंपैरेटिव स्टडी कमाल की है, जरूर आप इसको करिएगा। यूट्यूब पे भी फ्री में वीडियो अपलोड किया हुआ है कंपैरिजन का, ठीक है। Economics का कंपैरिजन करने में मजा आता है, ठीक है, तो आपको पता लगता है कि किसकी आइडियोलॉजी क्या है, ठीक। आगे बढ़िए, चलिए, तो ये वही चीज़ें सब लिखी हुई हैं, आप इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट, पहले भी क्वेश्चन किया था बैंकिंग सेक्टर से रिलेटेड, यहीं से दूसरा क्वेश्चन भी आ गया। क्या क्वेश्चन है, which among the following committees was set up for banking sector reforms in India. Banking sector reform से कौन-कौन सी कमेटी जुड़ी हुई है? अभी हमने किया था बैंकिंग सेक्टर से घोष कमेटी, ठीक है, 1992, और उसके बाद सराफ कमेटी 1994। ये टेक्नोलॉजी से जुड़ी हुई है, वो फ्रॉड वगैरह से जुड़ी हुई है, तो ये दो तो बिल्कुल है, ठीक। अब इसमें बी एंड सी, बी एंड सी तो कॉमन आंसर रहेगा, बी एंड सी, ठीक है, बाकी कहीं नजर नहीं आ रहा। तो जलान कमेटी ये जुड़ा नहीं है, गोकर्ण कमेटी ये भी नहीं है। अब जो तारापुर कमेटी है, तारापुर कमेटी आपने कैपिटल अकाउंट कन्वर्टेबिलिटी सुना होगा, है ना, तारापुर कमेटी उससे जुड़ा हुआ है। और ये इंडिविजुअल क्वेश्चन भी आ चुका है कि Tarapore committee related with which of the following, ठीक है, तो कैपिटल अकाउंट कन्वर्टेबिलिटी से जुड़ा हुआ है 1997 1998। तो बी सी एंड ई, ठीक है, सेकंड ऑप्शन करेक्ट है। अब हम आगे मूव करते हैं आंसर्स की तरफ, that is explanation की तरफ। विमल जलान कमेटी जुड़ा हुआ है economic capital framework and making, ठीक है, इससे रिलेटेड रिकमेंडेशंस हैं। घोष कमेटी पहले डिस्कस कर चुके हैं, सराफ कमेटी भी। गोकर्ण कमेटी यहाँ पे टेंपल से जुड़ा हुआ है, Gokarna Mahabaleshwar temple in Karnataka. Next Tarapore committee जुड़ा हुआ है कैपिटल अकाउंट कन्वर्टेबिलिटी, ठीक, 1997। चलिए चलिए क्वेश्चन नंबर 6, बस सेशन एंड की तरफ चल रहा है हमारा। क्वेश्चन नंबर 6 कह रहा है which of the following statement regarding non banking financial companies. अब इसमें से एनबीएफसी क्या काम करती है? Non banking financial companies. Number 1, NBFCs are registered under RBI act nineteen nine, at 1948। जितने भी एनबीएफसीज होती हैं ये कंपनी एक्ट, याद रखिएगा, कंपनी एक्ट 1956 के तहत रजिस्टर्ड होती हैं और आरबीआई एक्ट रेगुलेट होती हैं आरबीआई एक्ट 1934 के तहत। तो ये तो आंसर गलत है, ठीक, आरबीआई एक्ट 1948 ऐसा कुछ भी नहीं है, तो यहाँ पे ए तो हुआ ही नहीं, तो इसको हटा दीजिए, बाकी ए कहीं नहीं है। Next, NBFC can not accept demand deposit like commercial bank. जितने भी एनबीएफसी हैं वो डिमांड डिपॉजिट या चेक इशू वगैरह कुछ काम नहीं करते, वो आपका पैसा डिपॉजिट नहीं करते वो, ठीक, तो ये भी बिल्कुल सही है। Next, NBFC have to invest specific percentage of their assets in unencumbered approved securities. Unencumbered approved security है जो सेफ है, गवर्नमेंट द्वारा अप्रूव्ड है, उन सिक्योरिटी में इनको इन्वेस्ट करना होता है कुछ परसेंटेज, बिल्कुल सही है, ठीक है। अब वो क्या परसेंट है ये भी आगे डिस्कस करेंगे, सी भी करेक्ट है। D, NBFC which engaged in the merchant banking, जो मर्चेंट बैंकिंग से रिलेटेड है वो, and portfolio management services are governed by SEBI. जितने भी सर्विसेज हैं वो रेगुलेट कर रहा है कौन? सेबी। सेबी देख रेख तो कर रहा है ना इनकी, ठीक, तो ये भी करेक्ट है। D, next, every NBFC has to create reserve fund. जितने भी एनबीएफसी हैं उनको एक रिजर्व फंड रखना जरूरी है, ठीक है, जैसे बैंकों को सीआरआर एसएलआर रिजर्व रखना पड़ता है, वैसे इनको भी एक रिजर्व फंड रखने की जरूरत है। तो बी सी डी ई ये बिल्कुल करेक्ट है, that is चारों करेक्ट है।
चलिए अब आपको ये जरूरत है कि एक एक करके एनबीएफसी कंपनी एक्ट 1956 और आरबीआई रेगुलेशन एक्ट 1930, आरबीआई एक्ट 1934 के तहत, ठीक है, आरबीआई से रेगुलेट होती हैं। नेक्स्ट, एनबीएफसी कोई भी डिमांड डिपॉजिट या चेक वगैरह ऐसा कुछ नहीं इशू करती, ठीक। थोड़ा और एक्सप्लेनेशन है, ठीक। अब अनकम्पर्ड अप्रूव्ड सिक्योरिटीज, उसमें थोड़ा इन्वेस्ट करना होता है इनको, और परसेंटेज कितना है, 5% एंड 25%। अब इसको नोटिफाई करेगा टाइम टू टाइम आरबीआई। चलिए ये स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा आप। चलिए, तो एक रिजर्व फंड भी रखना पड़ता है। अब रिजर्व फंड कितना है, create reserve fund of at least 20% of their net profit every year. चलिए क्वेश्चन नंबर 7, हाँ जी 7 क्वेश्चन, ये इजी है, डायरेक्ट क्वेश्चन है। What does not comes under the purview of function of Reserve Bank of India. हाँ जी, कौन सा आरबीआई का फंक्शन नहीं है, तो ये इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है ज़्यादा। Custodian of foreign exchange, issue of bank note, lender of last resorts, but ये नहीं है। Multiple expansion of credit, multiple expansion of credit है मतलब कि आपका 10 रुपए का 20 रुपए बनाना। आरबीआई क्रिएशन नहीं करता मनी का, आरबीआई मनी इशू करता है। Credit creation is done by commercial bank only, ठीक है। इस बार अगर कोई नेक्स्ट क्वेश्चन भी आए, पीजीटी में ज़्यादातर क्वेश्चन आता है वैसे ही है, ठीक है। तो पीजीटी वाला क्वेश्चन यूजीसी में पूछ लिया इस बार। चलिए, तो ये सब बाकी आरबीआई के फंक्शन है। ये मल्टीपल एक्सपेंशन ऑफ क्रेडिट होता है कमर्शियल बैंक के थ्रू। चलिए नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, among the which of following which are instrument of capital market. दो मार्केट होती हैं, एक है कैपिटल मार्केट, एक है money market. Capital market deal करती है लॉन्ग टर्म्स में, एक साल से ज़्यादातर अगर कोई क्रेडिट या फिर लोन वगैरह दे रहा है तो वो है कैपिटल मार्केट। एक साल से नीचे है वो है मनी मार्केट। तो ये कैपिटल मार्केट पूछ रहा है। तो देखो ट्रेजरी बिल्स जितने भी गवर्नमेंट इशू करती है, 14 डेज, 81 डेज, 182 डेज, 364 डेज, ये चार तरीके के टी बिल, ये क्या है, लेस देन 1 ईयर है, तो ये मनी मार्केट है, ये तो होगा ही नहीं, तो जिसमें बी है वो हटा दीजिए, ठीक है। ये हट गया, ये हट गया। अब देखो वेंचर कैपिटल, जब भी कोई इंस्टीट्यूट कह लो या कंपनी सेटअप होती है तो उसको सपोर्ट के लिए, टेक्निकल सपोर्ट, फाइनेंशियल सपोर्ट या लॉन्ग टर्म ग्रोथ के लिए एक कंपनी उसके साथ टाई अप कह लो या फिर उसकी हेल्प करती है जो लॉन्ग टर्म्स के लिए करती है। तो यहाँ अगर वो कैपिटल यूज़ करेगी तो वो लॉन्ग टर्म्स के लिए कैपिटल यूज़ करेगी, ठीक है। तो ये लॉन्ग टर्म्स, इसलिए वेंचर कैपिटल एक कैपिटल मार्केट का इंस्ट्रूमेंट है, हालाँकि ट्रेजरी बिल शॉर्ट टर्म के लिए है और वेंचर कैपिटल लॉन्ग टर्म के लिए है। Next, certificate of deposit issued by commercial bank, सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट्स जो कमर्शियल बैंक इशू करता है ये भी मनी मार्केट का ही एक पार्ट है, तो इसीलिए ये भी नहीं आएगा, ये भी शॉर्ट टर्म्स है। नेक्स्ट, ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसिप्ट्स जो है, ग्लोबल डिपॉजिट मतलब आपने क्रेडिट लिया ग्लोबली, तो ग्लोबल के जितने भी क्रेडिट्स हैं या फिर जो भी डेप्ट या फिर लोन है, ये मोर देन वन ईयर के लिए होता है, ठीक। तो इसीलिए जितने भी ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसिप्ट्स हैं या फिर ग्लोबल क्रेडिट आपने लिया, वो सब लॉन्ग टर्म कैपिटल मार्केट का इंस्ट्रूमेंट है वो, ठीक है, ये करेक्ट है। नेक्स्ट, इंटर कॉर्पोरेट डिपॉजिट्स, जितने भी within country inter corporate deposits हैं, एक कंपनी का दूसरी कंपनी से जो सिक्योर नहीं माना जाता, एक कंपनी से दूसरी कंपनी में ट्रांजेक्शन, वो सब शॉर्ट टर्म है, ठीक है, ये भी मनी मार्केट है। तो हमारे पास ए और डी, ठीक है, ये हमारे पास कैपिटल मार्केट है लॉन्ग टर्म्स, ठीक है, याद रखिएगा, capital market long term, money market short term, ठीक। अब इसमें डिटेल में जो है stocks, bond, debenture, derivatives, exchange traded fund, foreign exchange instruments, ये सब क्या है, कैपिटल मार्केट के इंस्ट्रूमेंट्स हैं। चलिए, और जीडीआर, ठीक है, financial instrument, you capital raise, capital market में मतलब लॉन्ग टर्म्स के लिए जो कैपिटल रेस करते हैं वो है। चलिए, और आईसीडी जो है वो मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट है। चलिए, तो आई होप कि बहुत सारी चीज़ें आपने नहीं सीखी होंगी। I know that कि सेशन लंबा होता है, हालाँकि शॉर्ट्स के जरिए आप बहुत ज़्यादा नॉलेज नहीं ले सकते, तो इसीलिए ये सेशन जो है हमारा अप्रोक्स, ठीक है, फिफ्टी टू सिक्सटी मिनट का जो सेशन चला जाता है, फोर्टी टू सिक्सटी मिनट का भी कह लो, बहुत सारी चीज़ें इसमें आप नहीं सीखे होंगे, ठीक है। अब उम्मीद करते हैं कि आपकी जो प्रिपरेशन है वो अच्छी ही चल रही होगी। अभी तक सेशन में जुड़े हुए हैं तो मतलब डेडिकेशन आप में ज़बरदस्त है, ठीक। अब मिलते हैं आपको नेक्स्ट सेशन में, इसमें हम डिस्कस करेंगे PART-2, और अगर टाइम लगेगा तो कुछ एमसीक्यूज पीजीटी के लिए एग्जाम हो रहा है जो 17 को, उसकी भी डिस्कस, कुछ क्वेश्चंस, ठीक है, जरूर डिस्कस करेंगे। चलिए मिलते हैं आपको PART-2 के साथ, बने रहिएगा Chanakya Group of Economics के साथ। Thank you so much.